नमस्कार दोस्तों, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि ईंट की जुड़ाई हम किस प्रकार से करवा सकते हैं। इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से हमें कितने प्रकार से ईंट की जुड़ाई करवाई जा सकती है। जैसा कि हम जानते हैं कि ईंट मुख्यतः चार प्रकार से जुड़ाई की जाती है। स्ट्रेचर हो गया, हेडर हो गया, English हो गया, फ्लेमिश हो गया। चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं कि किस पार्ट को क्या बोलते हैं। सबसे पहले हम जो देख पा रहे हैं इसे स्ट्रेचर बोलते हैं। ये जो सामने वाला फेस है, ये लंबाई के अलोंग जो फेस होता है इसे हम स्ट्रेचर कहते हैं, है ना। और ये जो साइड वाला फेस होता है जिसे हम हेडर कहते हैं। टॉप में ये जो फ्रॉक दिया हुआ होता है जिससे मसाले की अपन ऊपर मसाला भर देते हैं ताकि दो ईंटों की जोड़ और मजबूती अच्छी रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं stretcher bond की। stretcher bond का उपयोग ऐसे स्थान पर किया जाता है जहां पर चार इंची बॉल का उपयोग किया जाता है, या इसे पार्टीशन बॉल भी कहते हैं। चार इंची दीवार की masonry के लिए हमें स्किल्ड मैसन की आवश्यकता पड़ती है, जो कि हाईली स्किल्ड होना चाहिए, क्योंकि इस पर हमें बहुत सारी चीज़ों का ध्यान देना होता है। समय समय पर हमें इसका साहुल के द्वारा नापना होता है कि जो रद्दा लगा रहे हैं वो सही स्थिति में लगाया जा रहा है या नहीं लगाया जा रहा है। इसमें जो हम मोर्टार यूज़ करते हैं वो एक चार का यूज़ करते हैं, जिसमें एक पार्ट सीमेंट तथा चार पार्ट रेत होती है। इसमें धागे का प्रॉपर ध्यान दिया जाता है। साथ ही साथ इस चीज़ का भी ध्यान दिया जाता है कि किन्हीं दो रद्दों के बीच में कोई भी ज्वाइंट नहीं रहना चाहिए, ज्वाइंट प्रॉपर काटा जाना चाहिए। जैसा कि यहाँ पर मिस्त्री द्वारा बहुत ही स्किल्ड तरीके से यहाँ पर यह कार्य किया जा रहा है। प्रकार की चुनाई में एक और बात का विशेष ध्यान दिया जाता है कि एक दिन की चौड़ाई मात्र साढ़े तीन से चार फीट होनी चाहिए, इससे अधिक नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ प्रत्येक चार फीट की चुनाई के ऊपर हमें इसमें चार इंच का आरसीसी प्रोवाइड करना चाहिए, जिसमें दो सरिये प्रोवाइड करके proper column to column connect करने चाहिए। और दो जो दोनों तरफ जो सरिये आ रहे हैं वो प्रॉपर कॉलम के अंदर कम से कम डेढ़ इंच अंदर होने चाहिए। हमें इसके लिए एक और बहुत ही महत्वपूर्ण बात का ध्यान रखना होता है कि इसमें कम से कम हमें चौदह दिन की तराई करनी चाहिए ताकि यह अपनी डिज़ायर स्ट्रेंथ ले सके, अपनी जितनी इसकी रिक्वायर्ड ताकत है वो ले सके। साथ ही साथ इसमें जब हम प्लास्टर करते हैं तो वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। प्लास्टर करने के पहले हमें जब जिस दिन हम चुनाई करते हैं उस दिन इसमें ग्रिपिंग प्रॉपर काटी जानी चाहिए। ग्रिपिंग काटने के पश्चात हम इसमें प्लास्टर कर पाते हैं। प्लास्टर आगे और पीछे दोनों तरफ से किया जाना चाहिए। ग्रिप का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि ग्रिप के द्वारा कॉन्क्रीट मतलब जो मसाला होता है वो बहुत ही अच्छी पकड़ लेता है दीवार के साथ, जिससे कोई भी किसी प्रकार की परेशानी नहीं आती। दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं flemish bond का। इसका उपयोग ज़्यादातर साइडों पर किया जाता है जहां पर नौ इंची की चुनाई की जाती है। इसका सबसे ज़्यादा उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि इसमें बहुत ही स्किल्ड मैसन की आवश्यकता नहीं होती है। इसके एक ही रद्दे में एक ईंट हेडर और एक ईंट स्ट्रेचर रखी जाती है, जिससे यह दिखने में बहुत ही सुंदर साथ ही साथ मजबूत हो जाती है। आप इससे टॉप से देखेंगे तो आपको इस प्रकार से दिखाई देगी, जिसमें एक ईंट ये हेडर है और ये दो स्ट्रेचर आप देख पा रहे हैं, जो कि बहुत ही मजबूत और सुंदर दिखाई देती हैं।
Flemish bond बहुत ही इकोनॉमिक होता है। यह एक दिन में मिस्त्री द्वारा सर्वाधिक कार्य भी निकाला जाता है, जिस वजह से इसकी यूज़ अपन साइट्स पर ज़्यादा देखते हैं। साथ ही साथ ठेकेदार के कम सुपरविज़न में इसका काम किया जाता है, इसलिए यह देखने में सुंदर साथ ही साथ बहुत ही मजबूत मिलती है। वैसे तो साइट्स पर कई प्रकार की हमें चिनाई देखने को मिलती है, जिनमें से दो और प्रमुख हैं, जैसे इनमें एक English bond हो गया, दूसरा Header bond हो गया। English bond की मैं बात करें तो English bond में एक रद्दा स्ट्रेचर स्ट्रेचर का तथा दूसरा रद्दा हेडर हेडर का हमें दिखाई देता है। और वही हम बात हेडर की बात करें, Header bond की बात करें तो इसमें प्रत्येक रद्दा हेडर हेडर का दिखाई देता है, जिसमें यह दिखने में सुंदर लगती है। साथ ही साथ थोड़ा सा इसमें कॉस्ट ज़्यादा आता है और इसमें क्रैक्स जनरेट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। वहीं इंग्लिश अगर English bond की बात करें तो यह भी ज़्यादातर साइट्स पर हमें देखने को मिल जाती है। इस प्रकार की वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर करें हमारा channel. Thank you so much for watching.